ब्लोगर कॉर्स की नावी वीडियो में जो है हम आपको वेलकम कहते हैं आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह आपने मीटा टैक्स जनरेट करके इसमें एड़ करने हैं और मीटा टैक्स के क्या क्या फाइलिया है पिछली वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कि डिस्क्रिप्शन किस तर आड करना है और डिस्क्रिप्शन एड करके ओपर दिखाया हूँ था तो सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि मीटा टैक्स हैं क्या आपको दिखाता हूँ कैसे हमने इसको इनेबल करना है तो आजन है आपने नीचे और नीचे आपको एक option देखने को मिल जाएगा मीटा रैक्स का चलते हैं नीचे मीटा टैक्स का सबसे पहले होगे आपने इसको on करना है यह तक्रीब दस सेगेंड में और हो जाएगा और यहाँ पर साची description का option है अब हमने जाकर साच करना है यहां पे लिका हुए ना Meta Tags आपने सार्च करना है Meta Search Description Generator for Blogger Meta Search Description for Generator Blogger जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने वही वेबसाइट आएगी Grow, Bar, SEO यह वेबसाइट बहुत अच्छी है आपने इसको Open करने के बाद आपके सामने यह इंटरफेस आजाएगा Generate a Meta Description तो आपने डिटेल लिख देनी है जैसे मैं लिख देता हूँ AP के Tech I am I Change तो यह मैंने तीन उसको जो है दे दी है Tags अब मैं जनरेट पे क्लिक करता हूँ अब यह खुद बखुद जो है जनरेट करके दे देगा इन Tags के related के अगर इस तरह की audience जो सार्च करती है तो वो क्या सो हो रहा होता है तो यह तकरीबन कुछ सेकंड में हम भी जनरेट करके दे देगा इसलिए देखें यह एक जनरेट करके दे दिया है यहां पर copy का option भी आगे है 22 वर्डे 128 करेक्टर है इसको copy कर लेती हैं इसलिए बिल्कुल दुर्स लिख के दे देता है जो आप जिस तरह की अपकी category की website है यहां पर आकर मैं paste कर देता हूँ इसको save कर सकती है meter tags जो है वो आप 150 अलफाज तर कर सकती है तो हमारा meter tag एड हो चुका है अब यह हमारे search में तकरीवन एक दिन या कुछ गंटों में एड हो जाएगा उम्मीद करता हूँ में यह वीडियो पसंद आई होगी है